हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Sujeet में। तो दोस्तों आज हम लोग देखेंगे केमिस्ट्री के महत्वपूर्ण पार्ट नंबर वन ठोस अवस्था यानी कि solid state. इसे जितने भी objective हमारे बोर्ड एग्जाम में अभी तक पूछे गए हैं उन सभी प्रश्नों को इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। और इस वीडियो में NCERT top previous year questions भी शामिल किया गया है जो हमारे बोर्ड एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। तो अगर इन प्रश्नों को आप लोग सही से याद कर लेते हैं तो इस पार्ट से अब एक भी प्रश्नोत्तर नहीं छूटेगा। तो चलिए वीडियो को यहीं से स्टार्ट करते हैं और देखते हैं प्रश्न को। ठोस अवस्था solid state ऊष्मा और विद्युत का अच्छा चालक है। तो ऊष्मा तथा विद्युत का सबसे अच्छा जो चालक होता है वह ग्रेफाइट होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किसी भी क्वेश्चन में आपको डाउट होगा तो आप कमेंट जरूर कीजिएगा, आपके कमेंट के अनुसार सही आंसर को पिन अप कर दिया जाएगा। प्रश्न है कि ग्रेफाइट है तो ग्रेफाइट जो होता है यह सहसंयोजी ठोस होता है। ग्रेफाइट हो गया चाहे हीरा हो गया, ये सभी सहसंयोजी ठोस होता है। याद रखिएगा हीरा और ग्रेफाइट में से किसी एक हम प्रश्न हमारे बोर्ड एग्जाम में रहता ही रहता है। प्रश्न है कि सीसा एक प्रकार का है, तो सीसा जो होता है ग्लास, यह एक अतिशीतित द्रव होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और क्वेश्चन भी पूछता है पाँच नंबर में या दो नंबर में कि कांच को अतिशीतित द्रव क्यों कहते हैं। तो हम लोग जब इसका सब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे तो उस वीडियो में हम लोग इस प्रश्न को कवर करेंगे। प्रश्न है आपके सामने कि धात्विक ठोस निम्नलिखित में कौन है। तो जो धात्विक ठोस इनमें से कौन है तो वो होता है धातु और मिश्र धातु, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है कि एन ए सी एल आयनिक ठोस में धनायन और ऋणायन का समन्वयन संख्या क्या है, यानी कि कोऑर्डिनेशन नंबर क्या है। तो एन ए सी एल जो होता है इस पर माइनस, इस पर प्लस और इस पर माइनस, तो दोनों का सेम कोऑर्डिनेशन संख्या होता है, यानी कि सिक्स सिक्स होता है। और एक पूछता है एन टू सी एल में N A two C L, तो इसमें जो कोऑर्डिनेशन नंबर सोडियम का होता है उसमें आठ होता है, ये याद रखिएगा। यहाँ पे, यहाँ पे सिक्स होगा एन ए सी एल के साथ और यहाँ पे हो जाएगा, यहाँ पे आठ हो जाएगा, ये याद रखिएगा। बार बार यही दोनों में से एक को पूछता है। प्रश्न है आपके सामने कि ठोस क्षारीय धातु के हैलाइड का रंगीन दिखने का कारण क्या होता है। तो मुख्य कारण होता है एफ केंद्र, यानी कि एफ सेंटर, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है क्रिस्टल में संभावित आकाशीय जालक के कितने प्रकार हैं। तो इसमें जो संभावित आकाशीय जालक होते हैं वह चौदह प्रकार के हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर ए डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और मूल जो होता है वह सात होता है।
प्रश्न है कि सोडियम का सहसंयोजन संख्या एन में कितना है? तो यहाँ पे सोडियम पूछा है तो एन का पूछा है तो एन का सिक्स हो जाएगा। अगर सी का भी पूछता तो सी का भी सिक्स हो जाता। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि पिंड केंद्रित घनाकार इकाई सेल में परमाणुओं की संख्या होती है। तो पिंड केंद्रित घनाकार इकाई सेल में परमाणुओं की संख्या दो होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन अक्रिस्टलीय ठोस है? तो अक्रिस्टलीय जो ठोस होता है वह कांच होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है कि निम्नलिखित में प्रबल लिविस अम्ल कौन सा है? प्रबल लिविस, तो प्रबल लिविस के रूप में बी एफ थ्री हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि एन ए सी एल क्रिस्टल की संरचना क्या होती है? तो इसकी संरचना एफ सी सी होती है, यानी कि फलक केंद्रित होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि मूल क्रिस्टल तंत्रों की संख्या क्या होती है? तो पहले ही बत, बता चुके हैं कि मूल क्रिस्टल तंत्रों की संख्या सेवन होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन हाइड्रोजन बंध नहीं बनाता है? तो जो एन एच थ्री है वह हाइड्रोजन बंध बनाती है और एच टू ए भी बनाती है, एच ए भी बनाती है, लेकिन जो एच सी एल होता है ये नहीं बनाती है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है क्रिस्टल के घनत्व का सूत्र क्या होता है? तो क्रिस्टलीन घनत्व यानी कि डेंसिटी का जो सूत्र होता है वह होता है Z N upon A Q N O, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि इनमें से कौन सा गुण क्रिस्टलीय ठोस पदार्थ का नहीं है? तो जो क्रिस्टलीय ठोस का गुण क्या होता है कि इसका गुण मेन रूप से होता है सुस्पष्ट द्रव्यमांक, निश्चित ज्यामितीय आकार और उच्च अंतराणविक बल, लेकिन यहाँ पे नहीं पूछा है तो नहीं के लिए हो जाएगा विभिन्न दिशा में समान गुण, ये बिल्कुल ही गलत है। इस ये यानी कि क्रिस्टलीय ठोस का सभी रूप में समान नहीं होता है, यानी कि सभी दिशा में समान इसका गुण नहीं होता है, यानी कि इसका गुण बदलता रहता है सभी दिशाओं में, याद रखेगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि घनाकार संरचना में पिंड केंद्रित परमाणु की समन्वयन संख्या क्या होती है? तो पिंड केंद्रित परमाणु परमाणु की समन्वय संख्या यानी कोऑर्डिनेशन नंबर, तो इसकी कोऑर्डिनेशन नंबर आठ होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अभी ये समझ में नहीं आएगा, आप लोग याद कर लीजिएगा कोऑर्डिनेशन नंबर संख्या आठ हो जाएगा। जब हम इसका सब्जेक्टिव देखेंगे तो पूरा ही डीपली से जानेंगे कि कोऑर्डिनेशन संख्या आप मात्र पाँच सेकेंड में निकाल सकते हैं, दो सेकेंड में भी निकाल सकते हैं। ऐसा ट्रिक आपके सामने लाएंगे। आप सिर्फ यानी कि जो अणु को देखकर ही आपको कोऑर्डिनेशन नंबर बता सकते हैं। तो इस समय हम नहीं बता सकते क्योंकि लेट लगेगा बताने में, इसलिए आप याद रखिएगा कि पिंड केंद्रित परमाणु संख्या में समन्वयन संख्या आठ होती है। और यहाँ पे प्रश्न है कि इनमें से कौन सा आयनिक ठोस है, तो आयनिक ठोस के रूप में एल आई एफ हो जाएगा, क्योंकि एल आई जो होता है यह प्लस होता है और एफ माइनस होता है, तो एल आई एफ यह आयनिक ठोस है। और बी सी सी जालक एकक कोष्टिका में रिक्त स्थान कितनी होती है, तो इसमें रिक्त स्थान की संख्या यानी कि जो सौ परसेंट होता है, यहाँ पे बी सी सी जालक पूछा है तो बी सी सी जालक में एक एकक कोष्टिका की रिक्त स्थान संख्या बत्तीस परसेंट होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस एकल कोष्टिका में परमाणुओं की संख्या सर्वाधिक होती है, तो सबसे अधिक परमाणु संख्या वह होती है एच सी पी में, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि फ्रेंकल दोष किस में होती है, तो फ्रेंकल दोष जो होती है वह सिल्वर ब्रोमाइड में होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सा ऑक्साइड धातु की तरह विद्युतीय गुण दर्शाता है। बिल्कुल ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे धातु की तरह विद्युतीय गुण इनमें से कौन दर्शाता है, तो दर्शाता है सी आर ओ टू, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है आपके सामने कि निम्नलिखित में कौन से जोड़े क्रमशः चतुष्फलकीय रिक्तिका यानी कि वॉइड्स और अष्टफलकीय रिक्तिका होते हैं, तो कौन से जोड़े में चतुष्फलकीय रिक्तिका और अष्टफलकीय रिक्तिका होते हैं, तो एस सी पी और सी सी पी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन बेरवादार ठोस है, तो बेरवादार ठोस के रूप में क्वार्ट्ज ग्लास होता है एस आई ओ टू, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है कि एक धातु का रवाकरण हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग यानी कि एच सी पी संरचना में होती है, तो धातु की समन्वयन संख्या क्या है, कोऑर्डिनेशन संख्या पूछा है, तो एच सी पी की कोऑर्डिनेशन संख्या बारह होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है आपके सामने कि आयोडीन है, तो आयोडीन यह एक प्रकार का आणविक ठोस होता है, जो कि ऑप्शन नंबर सी में इसका राइट आंसर दिया हुआ है।
शॉटकी दोष पाया जाता है। तो शॉटकी दोष जो पाया जाता है वह एन ए सी एल में भी पाया जाता है, के सी एल में भी पाया जाता है और सी ए सी एल में भी पाया जाता है, यानी कि डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इनमें से सभी में शॉटकी दोष पाया जाता है। प्रश्न है आपके सामने कि एफ ई ओ फोर ठोस होता है, तो यह एक प्रकार का प्रतिचुंबकीय होता है, जो कि ऑप्शन नंबर बी में इसका राइट आंसर दिया हुआ है। नेक्स्ट प्रश्न है, किस यूनिट सेल के लिए अल्फा बराबर बीटा बराबर गामा बराबर 90 डिग्री, जहां ए बराबर B is not equal to C है, तो यह जो होता है समीकरण ये दिया गया है, अल्फा बराबर बीटा बराबर गामा बराबर 90 डिग्री, जहां ए बराबर बी है लेकिन बी बराबर सी नहीं है, तो वो है टेट्रागोनल, जो कि ऑप्शन नंबर डी में इसका राइट आंसर दिया हुआ है। प्रश्न है आपके सामने कि पी प्रकार के अर्धचालक द्वारा उपार्जित आवेश के बारे में निम्नलिखित में से क्या सही है, तो यह उदासीन होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा उदासीन। नेक्स्ट प्रश्न है कि सोडियम ऑक्साइड यानी कि एन टू ओ में सोडियम की समन्वयन संख्या क्या होगी। उस समय हम सॉरी बता दिए थे एन टू सी एल और हम बताने वाले थे N two O, N A two O बताने वाले थे, लेकिन हम गलती से बता दिए थे एन टू सी एल, यहाँ पे सोडियम ऑक्साइड को बताने वाले थे, तो इसका समन्वयन संख्या आठ होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि फ्रेंकल तथा शॉटकी दोष दोनों होते हैं, तो दोनों यह हमेशा होते हैं ए जी बी आर, जो कि ऑप्शन नंबर सी में इसका राइट आंसर दिया हुआ है। इसमें फ्रेंकल दोष तथा शॉटकी दोष दोनों होते हैं। और यहाँ पे आठ अनुपात आठ प्रकार की पैकिंग उपस्थित होते हैं, तो यह होते हैं सी ए सी एल में, इसमें आठ अनुपात आठ की पैकिंग उपस्थित होते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है किसमें एच सी पी संरचना होती है, तो एच सी पी संरचना यह जिंक में होती है, यानी कि जेड एन में होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है आपके सामने कि गैलियम धातु को थोड़े से इंडियम से डोपित करने पर हमें प्राप्त होता है। जब गैलियम को थोड़े से जब इंडियम मिलाते हैं तो उस समय हमें पी प्रकार का अर्धचालक प्राप्त होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है आपके सामने कि ए एल सी एल थ्री में ए एल की समन्वयन संख्या यानी कि कोऑर्डिनेशन संख्या कितनी होगी? तो ए एल की संख्या यानी कि कोऑर्डिनेशन संख्या समन्वयन संख्या छः हो जाएगी। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से इस महत्वपूर्ण सेशन को यहीं पे समाप्त करते हैं। अगर इन प्रश्नों को आप लोग सही से याद कर लेते हैं तो एक भी प्रश्नोत्तर आपके बोर्ड एग्जाम में नहीं छूटेगा, यानी कि इससे बाहर नहीं आएगा। तो अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और इस चैनल से नए जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।